सुनिश्यत किया गया है। 21 फरवरी से 28 फरवरी तक मुनगा के पौधों को घर घर में रोपित करना, ट्री गार्ड से सुरक्षा देना और अतिकम वजन के बच्चों के परिवार को जानकारी देने का कारिक्रम बनाया गया है। से इसका उप्योग पोशन के लिए होता है। मुनगे की फली से जहां स्वादिष्ट सबजी बनती है तो वहीं इसे सेख कर खाने से ये मुनग फली जैसा स्वाद देता है। से चार गुना अधिक विटामिन A, केले से 15 गुना पोटेशियम, पालक से 25 गुना आइरन और दूद से 17 गुना ज्यादा केल्शियम होता है। मुनगे के बीज के चोंड से पानी शुद्ध किया जा सकता है। मुनगे की पत्तियाँ शुशू और बढ़ते बच्चों के लिए टौनिक के समान है। इसके पत्तियों के 25 ग्राम चोन से बच्चों को 42 प्रतीशत प्रोटीन, 125 प्रतीशत कैल्शियम, 6 प्रतीशत मैगनेशियम, 74 प्रतीशत आयरन, 41 प्रतीशत पोटेशियम, 272 प्रतीशत विटामिन A और 22 प्रतीशत विटामिन C की पूर्थी होती है। इसकी पत्यों का रस बच्चों को दूद में मिला कर देने से बच्चों की हड्डियां मजबूत होती है महिलाओं को मुंगे से कैल्शियम, विटामिन, आइरन और अमीनो अमल मिलता है मुंगे की पत्यों का रस गर्भवती माताओं को प्रसव पीड़ा से राहत देता है और इससे माताओं में दूद का स्राव भी अधिक बढ़ जाता है मुंगे को लगाने के लिए ताजे बीजों को रात भर पानी में भिगोएं खाद और बालू रित मिली आड़ भाई चार की पॉलिथिन बेग में दो बीज प्रती बेग के अनुसार एक से दो इंच की गहराई में बीज को लगाएं एक महाबाद पोधों को डियर्ड भाई डियर्ड के गड़े में लगाएं और हलकी सिचाई करें छे महाबाद ये पोधा फल देने लगता है मुनगे की पत्तियां भी बहुत लाबदायक है इसे भंडारित भी किया जा सकता है सरुटधमी से पियर से तोड़ें, चाया में सुखाएं, कूट कर बारिक करें फिर इसे च्छान लें और फिर आप इस चूंड को सबजी में मसाले की रूप में काढ़ा बना कर या फिर इस रोटी के आटे में गूत कर आप उपयोग कर सकते हैं और तोर आप इसकी चूंड को टी एचार की पाउडर में मिला कर लड़ू और चक्की भी बना सकते हैं। और साथ ही डाइट चार्ड के माध्यम से ये बता सकते हैं कि किस वजन की बच्चे को कितनी मात्रा में मुनगी का पाउडर देना है। सागर संभाग से कुपुशंड दूर करने में मुनगा एक महत्व पूर्ण हत्यार है। आइए कुपुशंड की इस लड़ाई में हम सभी शामिल हों। एवं माता और बच्चों की स्वास्त को उत्तम और निरोगी बनाने में अपना योगदान दें। सबस्टाइब की इस लड़ाईब की सकानो आइए के प्लाब की स्वास्ति लड़ाईब की बनाने में में हम नाज़ाईब की इस लड़ाईब की रिरोगदान – ज्वे रहे